गुर्णिंग श्टूरंट आज हम दुसरी कविता जो है हमारे अध्यन के लिए माखनलाल चोत्रुवेदी जी की एक कविता है माखनलाल बोलने के साथ हमें कनया लाल की याद आती है कि क्योंको माखनलाल कहा जाता है माखन चोर कहा जाता है इस प्रकार से तो हिंदी साइत जगन के हमारे माखनलाल चोत्रुवेदी जी जो है यो राष्ट हीत के लिए और इनको यहाँ पर राष्टिय बावनान से उत्प्रोथ होने के कारण इनको भारतिय आत्मा कहा जाता है आज हम कवी का परिचे और थोड़ा उपरी तोर पर भावार देखेंगे कवीता बहुत सुन्दर है कवीता का सार आज देखेंगे उपरी तोर पर और कवी परिचे कल के क्लास में पूरी कवीता होन देखते हैं देखिए कवीता का नाम है बेटी की विदा बेटी की विदा विदाई किस प्रकार होती है और एक पिता कितनी दुखी होते है बेटी की बिदाई पर ये बात प्रस्तुतिस कविता के माध्यम से माखनलाल चुत्रिवेदी जी ने हमें बताई है मैं पिडियप के माध्यम से ये कविता और कवी का परिचे भी सेन करूँगा उसको भी आपको देखना है माखनलाल चुत्रिवेदी जी राष्ट्रहित को ये अपना परम लक्ष मान लेने वाले कवियों में माखनलाल चुत्रिवेदी जी का नाम शिर्ष है ये एक ऐसे कविते जिन्नोंने यूग की आवशकताओं को पैचाना परतंत्र भारतियों की दिन हिन दशा को देखकर इनकी आत्मा चित्कार करूटी राष्टिय भावनाओं से ओत्प्रोथ होने के कारण ही इन्ने हिंदी साहिते के चैत्र में भारतिया आत्मा के नाम से संबोधित किया जाता है क्रांती के अमर गायाक स्री माखनलाल चोत्रुवेदी का जन्म 1889 इमें मद्यप्रदेश के बाबई नामक स्तान पर हुआ था इनके पिताप पंडित नंदलाल चोत्रुवेदी अध्यापक थे प्रात्यमिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद इन्होंने घर पर ही संस्कुरूद बांगला गुजराती और अंग्रेजी भाषा का अध्येन किया तता कुछ समय तक अध्यापन कार्य भी किया तत पश्यात खंडवा से कर्मवीर नामक साप्ताईक पत्र निकालना प्रारंबग किया सन 1913 इमें इस्व प्रसिद्ध मासिक पत्र का प्रभा के संपादक नियुकत हुए चत्युवेदी जी एक भारती आत्मा नाम से लेक कविताएं लिखते रहे इनकी कविताएं देश प्रेम के मतवाले योकों के लिए प्रेणा का स्तोध बनी स्री गणे शंकर विद्ध्यार्ती की प्रेणा तता साचर्य के कारण ये राष्टी आंदोलनों में भाग लेने लगे इनने आने एक बार जेल यात्राएं भी करनी पड़ी जेल से चुटने पर सन 1943 में ये हिंदी साहिते समयलन के अद्धेक्ष बने हरिद्वार में महें शांतानन्द की और से चांदी की रूपियों से इनका तुलादान किया गया पहले के लोग ये दान तुलादान ब्रामाना दिलोग बहुत करते हैं देखिए तो इसी प्रकार चांदी के रूपियों इनके तुलादान में लगाये थे भारत सरकार ने इनने पद्म विभूशन की उपादी से विभूशित किया मद्यप्रदेश सरकार ने भी इनने प्रस्कुरूत किया असी वर्ष के आयू में 30 जनवरी उन्निसोत पर्षश्टी को इस महान भारती आत्मा की बानी सदा के लिए मौन हो गई माखनलाल चत्रुवेदी जी का साहित्तिक जीवन पत्रकारिता से प्रारंब हुआ इनमें देशप्रेम की प्रवल भावना विद्यमान थी अपने नीजी संगर्षों, वेदनाओं और यातनाओं को इन्हों ने अपनी कविताओं के माद्यम से वेक्त किया कोकील बोली शिर्शक कविता में इनके बंदी जीवन के समय प्राप्त यातनाओं का मर्म परशित चित्रन हुआ है इनका संपूर्ण साहितिक जीवन राष्टी विचारदारों पर आदारी थे या आजीवन देशप्रेम और राष्ट कल्यान के गीत गाते रहे इनके राष्टवादी भावनाओं पर आदारीत कावे में त्याग, बलिदान, करतेव्य भावना और समर्पन के भाव नहीं थे ब्रिटीश सामराज्य के अत्याचारों को देखकर इनका अंतर्मन जौला मुकी की तरह धदकता रहता था अपनी कविताओं में प्रेणा, हुंकार, प्रडादना, प्रतांडना, उद्बोधन और मनुहार के भावों को भरकर ये भारतियों की सुप्त चेतना को जगाते रहे बारतिय संस्कूति, प्रेम, संदर्य और अध्यात्मिक्ता पर भी इन्होंने अन्य कुरुदय परशित चित्र अंकित किये है चोत्रिवेदी जी के कावे का मुल सवर राष्टियता वादी है राष्टियता इनके कावे का कलेवर है तो भक्ति और रहसे वाद उसकी आत्मा, इनकी कुरुतियों का संक्षित परिचय इस प्रकार है कुरुष्णार्जुन युद्ध यो अपने समय की प्रसिद्ध रचना रही इनमें प्रवरानिक नाटको भारतिय नाट्य परंपरा के अनुसार प्रस्तुत किया गया है अभिने की दुरुष्टी से यह अत्यदिक सशक्त रचना है साहीत्य देवता यह चत्रुवेदी जी के भावात्मक निबद्धों का संक्रह है हीम तरेंगिनी यह इनकी साहीत्य अकदमी प्रस्का से प्रस्कुत रचना है कलाकानवाद यह इनकी कारणियों का संक्रह संतोष, बंदन सोग, इनमें गणेश शंकर विद्यार्ती की मदूर्स मूर्तिया है राम नवमी इन कविताओं में देश प्रेम और प्रभु प्रेम को समान रूप से चित्रित किया गया है यूग चरन, समर्पन, हीम किरिटिनी और वेनु लोग गुंजे धरा इनके अन्य कावे संग रहे चत्रवेदी जी ने ओच पूर्ण भावात्मक सेली का प्रेयोग किया है इनकी सेली में चायावादी लाक्षनीकता परिलक्षीत होती है चत्रवेदी जी की कविताओं में कलपना की उच्ची उडान के साथ इभावों की त्रिवता भी दृष्टी गोचर होती है माकनलाल चत्रवेदी जी की रचनाएं हिंदी साहित्य की अक्षे निदी है जिन पर हिंदी साहित्य प्रेमियों को गवरवानु भूती होती है इस प्रकार ये माखनलाल चोत्रवेदी जी भारती आत्मा के नाम से संबोधित किये जाते है देखिए इनका साहित के में बहुत सारा मतलब योगदान रहा है साहित में इनोंने बहुत अच्छे से अपनी लेकने के माध्यम से राष्ट भक्ती राष्ट प्रेम आधी के बारे में लिखा है देखिए इसलिए इनको भारती आत्मा का जाता है ये बाते कावे सार इस प्रकार है देखिए प्रस्तुत कविता का बेटी की विदा इस कविता को अभी हम देख रहे है देखिए तो देखेंगे कावे सार इसका इस प्रकार है देखिए प्रस्तुत कविता में बेटी की विदाई को अतीत की स्मुर्तियों से जोड़ते विए कवि ने यतार चितरन किया है अतीत बिता हुआ कल एक समय था बेटिया किस प्रकार से बचपन से लेकर बड़पन तक पाल पोस कर पड़ा लिखा कर माता पिता उसको बढ़ा कर देते है और बाद में एक दिन उसकी विदाई करने पड़ती है एक एक पिता जी तो अपने बेटी को ही बेटा मानते है और इसलिए बेटी और बेटा इसका अंतर उनको शादी के बाद पता होता है देखिए हां तो समाज वाले लोग इस प्रकार उनको कहते हैं लेकिन ये बेटियां मैके में जब होती है तब किस प्रकार के माताविता की प्यारी होती है उसकी पाजे पैजन के आवाज से खनकने तक खनकने से लेकर बड़पन तक की आदे मातपिता के मन में बसी होती है देखिए तो आगे देखिए प्रस्तुत कविता में बेटी की विदाई को अतीत की स्मुर्तियों से जोडते विए कभी ने अतार चित्रन किया है बेटी जब ससुराल जाती है तब एक तरफ उसका उस परिवार से बिचुडने का दुख होता है कभी ने उसके जीवन से जुड़े सभी प्रसंगों को कावे पंक्तियों में समेटने का प्रयास किया है एक पिता जो अपनी बेटी को बेटा कहकर पुकारता रहता है उसे लगता है कि यह उसका पागलपन तो नहीं है वो धारा में ही बैता चला जाता है इस प्रकार कवी को बेटी के रहते अपने घर में बिटाए हर मौसम तेवार उसका प्रत्यक रिष्टे नाते से व्यवार सब कुछ याद आ जाता है इस प्रकार एक पिता का रुधय एक पिता के रुदय का मर्म परशी वर्नन प्रस्तुतिस कविता में हमें देखने को मिलता है बेटी की बिदा बेटी की बिदा एक इस प्रकार होती है और कुण कुण सी यादे प्रस्तुतिस कविता के माध्यम से माखनलाल चत्रुवेदी जी ने हमारे सामने रखी है उसको देखेंगे जैदि कुछ समझ में नहीं आये तो पूछना है मैं पीडियव के माद्यम से कविता का कविता और कविका परिच्यादी भीज रहा हूं उसे तोड़ा देखिए धन्यवाद